हेलो बेटा, नेक्स्ट हमारे पास क्वेश्चन है, आ, हमने इवेल्युएट करना है साइन स्क्वायर एक्स की। बेटा हमने integration करनी है, इसका हमने इंटेग्रल निकालना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। ठीक है बच्चे, तो बेटा क्वेश्चन को शुरू करने से पहले मैं आपको कुछ बातें बताऊंगा, आप प्लीज़ उनको अपने माइंड में रखना, ये बड़ी काम आएंगी आगे जाके आपके। तो बेटा जब कभी भी आपको किसी भी ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन को वो इंटीग्रेट करने को बोले तो एक बात का ध्यान रखना कि जो उसका पावर होना चाहिए ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन का, वो बेटा वन होना चाहिए। सिर्फ और सिर्फ दो ही आ, ऐसे ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ हैं जिनकी स्क्वायर में डायरेक्ट integration एग्जिस्ट करती है। एक है बेटा सीकेंट स्क्वायर और दूसरा है बेटा हमारे पास कोसीकेंट स्क्वायर एक्स। ये दो ऐसे ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ हैं जिनकी डायरेक्ट integration हम कर सकते हैं। इन इन दोनों का फॉर्मूला है, लेकिन जब कभी भी जैसे यहाँ पे साइन स्क्वायर एक्स है तो बेटा इसको हम डायरेक्ट इंटीग्रेट नहीं कर सकते। अगर आप सोचो कि हम इसको ऐसे लिख दें, आ, जो पावर है स्क्वायर उसको हम बाहर मेंशन कर दें और यहाँ पे बेटा मैं ये वाला फॉर्मूला अप्लाई कर दूँ you raised पर एन वाला, तो बेटा यहाँ पे मैं ये वाला फॉर्मूला अप्लाई नहीं कर सकता, क्योंकि ये वाला फॉर्मूला हम तब अप्लाई करते हैं अगर u जो है वो एक अरिथमेटिक फंक्शन हो, लेकिन यहाँ पे जो u है वो एक ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन है। तो अभी इसकी integration हम कैसे करेंगे, अभी हमारे पास मेन मुद्दा ये है कि इसकी integration हम कैसे करें, क्योंकि जो मैंने आपको पीछे सिक्स फार्मूलेज लिखवाए हैं उनके अंदर इससे रिलेटेड कोई भी फार्मूला प्रेजेंट नहीं है। तो बात ये ध्यान में रखने वाली है कि जब कभी भी आपको इन दोनों वैल्यूज़ को छोड़ के किसी कोई भी और आपको ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू मिलती है with power more than one और लेस देन वन, तो एक बात को अपने माइंड में रखना कि आपने सबसे पहले काम क्या करना है, आपने उसकी पावर को वन में कन्वर्ट करना है कैसे भी करके। उसके लिए आप कोई भी ट्रिग्नोमेट्री का फॉर्मूला यूज़ कर सकते हो, कोई और ट्रिक यूज़ कर सकते हो, वो कैसे भी करके हम आपने इस पावर को जो भी होएगा, टू होएगा, थ्री होएगा, कैसे भी पावर होएगी, आपने उसको वन में चेंज करना है। ठीक है, तो then आप उसकी integration कर सकते हो, सीधा नहीं कर सकते हो। अगर आप सीधा करोगे तो वो गलत होएगा। Integration के अंदर ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ को डील करने का ये एक रूल है। ठीक है, तो अभी देखो बेटा हमने फॉर्मूला पढ़ रखा है एक ट्रिग्नोमेट्रिक के अंदर, वो फॉर्मूला है we know that One minus cos two x किसके इक्वल होता है? टू साइन स्क्वायर एक्स के इक्वल होता है, ठीक है। तो अभी मैं इस फॉर्मूले को यूज़ करूँगा और यहाँ से बेटा मैं साइन स्क्वायर एक्स की वैल्यू निकालूँगा। अभी देखो टू इधर मेरे को नहीं चाहिए क्वेश्चन के अंदर, तो टू बेटा इधर आके डिवाइड हो जाएगा, ये आ जाएगा one minus cos two x upon two is equals to sine square x. तो अभी टू को एक बार वन के नीचे मेंशन कर देते हैं और एक बार कॉस टू एक्स के नीचे मेंशन कर देते हैं। तो बेटा अभी मैं क्वेश्चन के अंदर साइन स्क्वायर एक्स की जगह पे इसको यूज़ करूँगा, क्योंकि इसके अंदर भी ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू प्रेजेंट है, लेकिन उसकी जो पावर है वो वन है। तो मैंने पावर को वन में चेंज करना था, मैंने चेंज कर दिया। लेकिन कभी कभार क्या आता है, जब जब हम पावर को चेंज करते हैं तो बेटा थीटा भी चेंज हो जाता है। जैसे यहाँ पे देखो थीटा की वैल्यू x है, लेकिन यहाँ पे थीटा की वैल्यू क्या बन गई है, टू एक्स है। तो बेटा थीटा की अगर वैल्यू चेंज होती है तो उसको होने दो, उससे हमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। हमें तो सिर्फ पावर जो है वो वन होनी चाहिए, हमें तो पावर से मतलब है। अभी मैं इसकी जगह पे ये वैल्यू यहाँ पे इंसर्ट करूँगा तो ये बन जाएगा one by two minus cos two x upon two. अभी हमने इसको इंटीग्रेट करना है विद रिस्पेक्ट टू एक्स। तो अभी ये दो टर्म्स हैं, तो हम इन दोनों की जो इंटीग्रेशन है उसको सेपरेट कर देंगे। तो मेरे पास आ जाएगा one by two d x minus cos two x upon two d x, ठीक है। तो अभी जो कांस्टेंट होता है बेटा उसकी जो प्लेस होती है वो इंटीग्रेशन से बाहर होती है, तो कांस्टेंट को हम बाहर शिफ्ट कर देंगे, पीछे सिंपली बचेगा वन, यहाँ पे भी बेटा वन बाई टू बाहर आ जाएगा। अभी यहाँ पे बच गया कॉस टू एक्स, तो यहाँ पे फॉर्मूला यूज़ होएगा कॉस टू थीटे का, ठीक है। यहाँ पे वन है, वन की integration बेटा विद रिस्पेक्ट टू एक्स वो एक्स होती है। कॉस थीटे का फॉर्मूला आता है सिंपली साइन थीटा, नीचे बेटा डिफरेंशिएशन ऑफ थीटा और साथ में आएगा plus c constant of integration. तो ये बेटा मेरे पास आ जाएगा one by two x minus one by two sine two x upon two plus c, क्योंकि टू एक्स की डिफ्रेंशिएशन बेटा टू आएगी। अभी टू को टू के साथ मल्टीप्लाई भी कर सकते हैं, तो ये मेरा बन जाएगा one by four sine two x plus c. तो इस बात को प्लीज़ अपने माइंड में रखना कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यूज़ हैं उनकी डिफरेंस सॉरी integration कैसे करनी है।
ठीक है, जो पीछे मैंने आपको फॉर्मूले बताए थे उनको भी यूज़ कर सकते हैं, और जो हमने प्लस वन क्लास के अंदर ट्रिग्नोमेट्री के फॉर्मूले स्टडी किए हैं उनको भी यूज़ कर सकते हैं। अभी यहाँ पे जो फॉर्मूला यूज़ हुआ है ये वाला, ये वाला बेटा हमने फॉर्मूला प्लस वन क्लास के अंदर पढ़ा है। ठीक है, तो रूल याद रखना कि जो ट्रिग्नोमेट्रिक वैल्यू है उसकी पावर वन होनी चाहिए। ओके बच्चे, ठीक है।